तो दोस्तों, आज से मैं आपके BSc second year third semester botany को स्टार्ट करने जा रहा हूँ और आज के इस वीडियो में हम बॉटनी के जो फर्स्ट यूनिट है टैक्सोनॉमी रिसोर्सेज एंड नॉमेनक्लेचर का जो पहला टॉपिक है Components of Taxonomy और इसके अंतर्गत आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन, इन सभी टर्म को डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ साथ हम जानेंगे कि टैक्सोनॉमी क्या है, टैक्सोनॉमी से जुड़े हुए अलग-अलग जो फिलोसफर हुए हैं, साइंटिस्ट हुए हैं, उनके कंट्रीब्यूशन को भी डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि टैक्सा क्या होता है, टैक्सॉन क्या होते हैं। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि जो भी हमारे व्यूअर्स जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्रिप्शन ले लें, रुपीज़ नाइन्टी नाइन। तो जूलॉजी बॉटनी जितने भी सिलेबस के वीडियो अपलोड होंगे उन सभी के पीडीएफ और साथ ही साथ उनसे जुड़े हुए जो आपके लाइव सेशन है और इन सभी चीज़ों को आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो नाइन्टी नाइन रुपीज़ बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं है। इस अमाउंट में आप पूरे सेमेस्टर के जितने भी नोट्स हैं, उनके पीडीएफ हैं, उनसे जुड़े हुए जो टॉपिक हैं, लाइव सेशन है, वो सभी आपको मिलने वाले हैं। तो सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको नीचे दिए गए मोबाइल नंबर पर ऑनलाइन पेमेंट करना है, चाहे आप फ़ोन पे, गूगल पे, किसी भी ऑनलाइन मीडियम से पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यदि हम बात करें टैक्सोनॉमी की, तो टैक्सोनॉमी दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है, टैक्सिस एंड नॉमस। तो टैक्सिस का मतलब होता है अरेंजमेंट और नॉमस का मतलब होता है लॉ और, और रूल। अर्थात टैक्सोनॉमी के अंतर्गत हम जो पौधे होते हैं, पौधों को कैसे डिवाइड किया गया है, कैसे उनका नामांकलेचर होता है, कैसे उन्हें क्लासीफाई किया जाता है, इन सभी के नियम के बारे में डिटेल से जानते हैं। The term taxonomy was given by A P D Candolle in 1830। तो टर्म टैक्सोनॉमी सबसे पहले ए पी डी कैंडोले ने 1813 में दिया था। टैक्सोनॉमी शब्द उन्होंने अपने book theory elementary de la botanique, अर्थात ये एक फ्रेंच शब्द है जिसका मतलब होता है थ्योरी ऑफ एलिमेंट्री बॉटनी। तो यदि हम टैक्सोनॉमी के डेफिनेशन की बात करें तो इसे हम इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं। It is a branch of botany which deal with the study of identification, nomenclature and classification of plants. अर्थात वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम किसी भी पौधे के पहचान यानी कि आइडेंटिफिकेशन, उसके नामांकलेचर यानी कि उसका कैसे हम नामकरण करते हैं और कैसे उसे वर्गीकृत करते हैं, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम किसी भी पौधों की पहचान करते हैं, उसका नामकरण करते हैं, उसको वर्गीकृत करते हैं, उसे हम टैक्सोनॉमी कहते हैं। यदि हम बात करें फादर ऑफ टैक्सोनॉमी की, तो फादर ऑफ टैक्सोनॉमी है कैरोलस लीनियस। वही हम बात करें इंडियन फादर ऑफ टैक्सोनॉमी की, तो एच संतपो।
अब यहाँ पर बात आती है, एक टर्म है टैक्सॉन। टैक्सॉन क्या है? The term taxon was first introduced by Adolf Meyer in 1926। तो टर्म टैक्सॉन सबसे पहले यूज़ करने वाले साइंटिस्ट थे एडोल्फ मेयर, जो कि एक जर्मन बायोलॉजिस्ट थे, और इन्होंने ये जो टैक्सॉन शब्द यूज़ किया वह एनिमल ग्रुप के लिए यूज़ किया। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा, अगर पूछा जाए टर्म Taxonomy किसने दिया तो कैंडोले ने दिया, और यदि पूछा जाए कि टर्म टैक्सॉन किसने दिया तो इसे दिया एडोल्फ मेयर ने। तो यहाँ पर बात आता है कि जो टर्म टैक्सॉन है वह कहाँ यूज़ होता है और होता क्या है। तो आपको बता दें कि जो टर्म टैक्सॉन है यह पर्टिकुलर स्पीसीज, पर्टिकुलर जीनस या फिर पर्टिकुलर जो हायर ग्रुप के वैरायटी हैं उनके लिए यूज़ किया जाता है। तो अब यहाँ पर बात आती है कि टैक्सॉन होता क्या है। तो जो टैक्सॉन है ये एक सिंगुलर वर्ड है, इसका प्लूरल होता है टैक्सा। तो टैक्सॉन का मतलब है group of organism occupying a fix unit in a classification is called as taxon. यानी कि जीवों का वह समूह जो कि एक फिक्स एरिया में या फिक्स यूनिट में पाया जाता है क्लासिफिकेशन में, उसे हम बोलते हैं टैक्सॉन। आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि जो टैक्सॉन है ये क्या कहता है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म के कैटेगरी को बताता है। अब इसको मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ तो आपको टैक्सॉन अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो टैक्सॉन है एक प्रकार से कैटेगरी है जो कि किसी के पोजीशन या फिर रैंक को बताता है, ठीक। तो जैसे मान लेते हैं आपका स्कूल है, तो स्कूल में जो आपके जो सबसे हेड हैं वो क्या होते हैं, प्रिंसिपल। उनके बाद आते हैं वाइस प्रिंसिपल और इसके बाद आते हैं टीचर। तो टीचर आपके कई हो सकते हैं, A B C D E, और यहाँ पर हम प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एक्स से और वाइस प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वाई से। तो यदि हम इन्हें कैटेगराइज करें, ठीक है, तो सबसे ऊपर आएंगे प्रिंसिपल यानी कि एक्स, फिर उसके बाद आएंगे वाइस प्रिंसिपल वाई, फिर उसके बाद आएंगे टीचर यानी कि A B C D E. तो इस तरह से जो हम इसको कैटेगराइज कर रहे हैं यही कहलाता है टैक्सॉन। तो आप सभी ने क्लासिफिकेशन पढ़ा होगा, तो क्लासिफिकेशन में आपने देखा होगा कि सबसे ऊपर होता है डोमेन, फिर kingdom, phylum, class, order, family, genus और स्पीसीज। तो स्पीसीज जो होती है सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है और जो सबसे बड़ा होता है ऊपर की ओर होता है किंगडम। तो एनिमल क्लासिफिकेशन या फिर प्लांट क्लासिफिकेशन का ये जो पैटर्न है यही कहलाता है टैक्सॉन। बात करते हैं अगले साइंटिस्ट जो कि एक फिलोसफर थे, थियोफ्रेस्टस, जिन्होंने बुक लिखी थी इंक्वायरी इनटू प्लांट्स, और इन्होंने अलग-अलग प्लांट ग्रुप को अलग-अलग ग्रुप में डिवाइड किया, इसलिए इन्हें कहा जाता है फादर ऑफ बॉटनी। तो याद रखिएगा कि फादर ऑफ बॉटनी किसे कहते हैं, थियोफ्रेस्टस को। So this is the book of Theophrastus, that is inquiry into plants.
वही हम बात करें कैरोलस लिनियस की, जो कि एक स्वीडिश नेचुरलिस्ट थे और इन्होंने सबसे पहले प्रपोजल दिया सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन और इसके लिए उन्होंने एक बुक लिखी सिस्टमा नेचर इन 1735। तो इन्होंने अपने क्लासिफिकेशन में जो स्टेमन है, स्टेमन के करेक्टर को आधार बनाया और इन्होंने प्लांट किंगडम को क्लासीफाई किया 20 क्लासेस में। और इसी के साथ साथ इन्होंने कार्पेल के नंबर और उसके नेचर के आधार पर जो क्लासेस है उनको सब डिवाइड किया ऑर्डर में। इन्होंने एक और बुक लिखी स्पीसीज प्लांटेरम, जो कि सबसे पहले जो इसका एडिशन आया वो आया 1753 में, और इनके इस बुक में आज तक के ज्ञात लगभग सभी पौधों को इंक्लूड किया गया है। For his contribution in taxonomic work he is considered as a father of modern taxonomy and father of taxonomy. तो इनके इस योगदान की वजह से इन्हें हम फादर ऑफ मॉडर्न बॉटनी भी कहते हैं या फिर फादर ऑफ Taxonomy भी कहते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं फंडामेंटल Components of Taxonomy. तो यहाँ पर बात आती है कि टैक्सोनॉमी के जो मुख्य अवयव यानी कि फंडामेंटल कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं। तो आपको बता दें कि टैक्सोनॉमी के जो फंडामेंटल कंपोनेंट है वो कुल 5 है। तो 5 बेसिक कंपोनेंट पाए जाते हैं टैक्सोनॉमी के। तो सबसे पहला है आइडेंटिफिकेशन। तो आइडेंटिफिकेशन होता क्या है, जैसे कि कोई अननोन प्लांट है तो उस अननोन प्लांट को हम पहले रिकॉग्नाइज करेंगे, पहचानेंगे और कुछ इसके आइडेंटिफिकेशन के लिए की दिए गए हैं, उस की के अकॉर्डिंग हम उस प्लांट को पहचानते हैं और इसी को कहते हैं हम आइडेंटिफिकेशन। तो किसी भी प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए रिटर्न की दिए हैं जिसके थ्रू हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं। चलते हैं टैक्सोनॉमी के अगले कंपोनेंट की ओर, जो कि है classification. Arrangement of plant in a group और sub group according to a particular system of classification and in accordance with the rule of nomenclature. तो किसी भी प्लांट को क्लासिफाई करने के लिए हम एक पर्टिकुलर रूल्स को फॉलो करते हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर नॉमेनक्लेचर का तरीका है, उसके अकॉर्डिंग हम उसको क्लासीफाई करते हैं। चलते हैं टैक्सोनॉमी के अगले कंपोनेंट की ओर, जो कि है nomenclature. It is giving a scientific name for a taxon on the basis of rules and regulation of International Code of Botanical Nomenclature, that is also called ICBN. तो किसी भी अननोन टैक्सॉन को एक साइंटिफिक नेम देना ही कहलाता है नॉमेनक्लेचर। तो इसके लिए कुछ रूल्स हैं जो कि ICBN के थ्रू दिए गए हैं। चलते हैं टैक्सोनॉमी के अगले कंपोनेंट की ओर, जो कि है डिस्क्रिप्शन। तो किसी भी टैक्सॉन के जो मैक्सिमम कैरेक्टर है, चाहे वो प्लांट पार्ट हो या फिर प्लांट से जुड़े हुए कुछ टेक्निकल लैंग्वेज हैं, इसी के आधार पर जो टैक्सॉन है वो आइडेंटिफाई किए जाते हैं और उनके इस आधार को, यानी कि इनके जो मैक्सिमम कैरेक्टर हैं, जो अलग कैरेक्टर हैं, इसी को हम बोलते हैं डायग्नोस्टिक फीचर्स। चलते हैं टैक्सोनॉमी के सबसे लास्ट कंपोनेंट की ओर, जो कि है phylogeny. It is the evolutionary history of group of organism represent in a hypothetical way starting with a ancestral type of relationship. तो फाइलोजेनी कहता है कि कोई भी प्लांट है वह किससे एराइज हुआ है, यानी कि उसकी उत्पत्ति किससे हुई है, उसका ओरिजिन किससे हुआ है, और साथ ही साथ इन प्लांट का एंसेस्ट्रल रिलेशनशिप कैसा है, यानी कि इन प्लांट के जो पूर्वज हैं, जो एंसेस्ट्रल है, वो कैसे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो इस तरह से हम किसी भी प्लांट की ओरिजिन कैसे हुई है इसके बारे में जान सकते हैं। तो जैसा कि आपने बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में देखा होगा, सबसे पहले आपने बैक्टीरिया पढ़ा होगा, फंजाई पढ़ा होगा, फिर एल्गी पढ़ा होगा, फिर ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। तो आप ये जो कैटेगरी पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन की, तो वो इनके ओरिजिन के अकॉर्डिंग चलता है। यानी कि सबसे पहले जब अर्थ की ओरिजिन हुई तो प्लांट के रूप में सबसे पहले आए प्रोकैरियोटिक सेल, और प्रोकैरियोटिक सेल में आया बैक्टीरिया, फिर धीरे धीरे उनसे एल्गी, फंजाई, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, इन सब की ओरिजिन हुई। तो फाइलोजेनी के अंतर्गत हम किसी भी प्लांट के ओरिजिन को डिस्कस करते हैं। तो ये था हमारा Components of Taxonomy. तो दोस्तों, आपको आज का ये हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।